Hello student, welcome to Saint Angel Online Classes, stay home, stay healthy, we are working from home. Class 8, subject math, chapter 7, cube and cube root, part 4. आज जो हम बात कर रहे हैं, हमें 7.2 में कुछ true, false और fill up करने हैं, तो इसे कैसे करेंगे? तो जो मैंने इस से पहले के वीडियो में आपको cube और cube root से related बाते बता ही हैं, बिल्कुल वही करने हैं. For example, मैं आपको कुछ करके दिखाता हूँ, बागी आपको खुद करने. Question है, there is no cube root of negative number. अब मैंने आपको क्या बताया था? कि याद करो, कि जो negative number है, उसका cube root भी negative होगा. और जो positive number है, इसका cube root भी positive number है. तो मैंने जो बताया था, उसके according यह क्या है? False है. यहाँ कह रहा है कि होगा ही नहीं. Negative number का cube root ही होगा. तो यह क्या है? False है. Second, देखो. Cube of an odd number is odd. यह तो बड़ा easy आपको याद होगा. मैंने बताया था कि even का cube even होगा. Odd का cube odd होगा. तो यहाँ पर यह statement बिलकुल ठीक है. अब कह रहा है, square of a number is positive. So cube of that number will be also positive. अब देखो, जो यह point है C, यह false है. अब कहोगी क्यूं false है? अब दियान से देखो. अब मैंने लिखा minus 2. अब मैं इसके square करता हूँ. तो क्या हा रहा है? Plus 4. क्यों square है तो minus minus plus होगा. लेकिन अगर minus 2 का मैं cube करता हूँ. तो यहाँ eta रहे हैं. और यहाँ पर minus भी रहे हैं. तो उसके according statement false है. कि अगर square positive है, तो जरूरी नहीं. जो cube है, वो positive भी है. ऐसा नहीं है. तो यह क्या है statement? false है. तो इस तरीके से आपको यह fill up करने हैं. देखो, बड़े simple है. अब जैसे कि यह question है, कि for a number to be a perfect cube, it must have prime factor in pair. अब cube से related यह pair वाला, तो हमने square में पढ़ा था, cube में क्या पढ़ा था हमने? याद करो, cube में मैंने आपको बताया था, triplets, perfect cube होने के लिए, क्या होने चाहिए? triplets, यानि 3 का group होना चाहिए. तो उसके according to statement false है. अच्छा, देखो, यह बड़ा एक interesting है, कि cube है, 27 plus 64, और यहाँ, इस कल 2 में अलग-अलग रिका है. बिल्कुल ही गलत है. क्यों, हम plus में यह चीज नहीं कर सकते हैं. पहले हमें add करना पड़ेगा, फिर हम बाहर, अब याद होगा आप लोगों को, कि हम prime factorization करते हैं, और उसमें multiply की form में लिखते हैं. अगर यह इस form में हो, तो हो सकते. प्लस के form में नहीं हो सकता, पहले हमें इन्हें add करना पड़ेगा, उसके बाद देखेंगे, तो यह statement भी क्या हो गया? फॉल्स हो गया. अब देखो, next पे आते हैं, the cube root of negative perfect cube is always. याद करो, simple सी बात, cube हो या cube root हो, positive का positive और negative का negative होगा, तो negative है तो क्या हैगा? negative होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है, बिलकुल भी नहीं, अच्छा, जैसे की देखो, अब एक question है, if in a prime factorization of a number, कि हम कोई number है, उसका prime factorization करते हैं, each factor appear three times, जितने भी factor है, three times आ रहे हैं, मतलब triplets हैं, तो इसका मतलब क्या है? वो perfect cube है, अब देखो एक question है, minus a cube into minus b, अब देखो यह बाहर तो आ जाएगा, लेकिन a किसमें negative में, तो minus a होगा, और b भी हमारा negative में है, तो किसमें हैगा, minus में, लेकिन अब जो मैं इने multiply करूँगा, तो minus minus plus a b, तो इस तरीके से जो fill up है, और जो यह true false है, यह आप लोग करोगे, जो मैंने आपको पीछे explain किया है, next question है, find the cube root, question number 3 है, find the cube root of the flowing by prime factorization, चलो याद करो, prime factorization तो मैंने आपको शिखाया है न, याद है सबको, okay, क्या करते हैं, two से start करते हैं, two ones are two, two threes are six, two sevens are fourteen, two twos are four, फिर last में two है तो two से, two sixs are twelve, carry one, two eights are sixteen, carry one, two sixs are twelve, फिर two से, two threes are six, two fours are eight, two threes are six, अच्छा ये याद होगा, किस का cube है, तो पता लग जाएगा कि किस से काटना है, seven का cube है, मैंने आपको कहा था, कम से कम, twenty तक नहीं, तो दस तक तो कम से कम याद होने चाहिए सबको, तो ये seven का cube है न, seven से काटने, तो क्या है आप 49, फिर seven से, seven and seven से, ये आ गया, अब हम इसे ऐसे लिख सकते है, two, seven, four, four, अंडर रूट, इक्वर्ट, two into two into two into seven into seven into seven, अब याद करो, triplets बन गए, अब हर triplets में से, एक नमर बाहर आ जाएगा, तो answer हमारा, 14 है, कोई दिकत, prime factorization करेंगे, triplets बनाएंगे, that's done, कोई दिकत तो नहीं, अब चाह, next question देखते हैं, question number four है, कि इसमें भी हमें, cube root निकालने हैं, लेकिन इसमें fraction में number है, तो क्या हुआ fraction में है तो, बहुत easy है, seven, twenty-nine, चलो इसका prime factorization कर लेते हैं, three से, three, two, जा, six, three, four, जा, twelve, three, three, जा, नहीं, फिर three से, three, eight, जा, three, one, जा, फिर three से, three, two, जा, three, seven, जा, फिर three से, three, nine, जा, फिर three से, three, फिर three से, done, इसका भी कर लेते हैं, two, one, nine, seven, चीक, ये किसका है, two से नहीं जाएगा, three से नहीं, 13 से जाएग, ठीक तो आएगा 13169 फिर यह 13 से और यह 13 से ठीक अब इसे हम कैसे लिख सकते हैं 729 अपॉन 2197 अच्छा एक चीज यहां क्यूब लिखना बहुत जरूरी है क्यों जरूरी है अगर मानलो यहां हम क्यूब नहीं लिखते हैं अगर इसे हम ऐसे ही छोड़ देते हैं ध्यान से सुनना मेरी बात को कि अगर हम इसे ऐसे ही छोड़ देते तो इसका मतलब यहां 2 है 2 से उपर अगर हमें कुछ शो करना है तो लिखना पड़ेगा जैसे 3 है तो तभी जब 3, 4 अगर खाली है तो उसका मतलब 2 माना जाता है तो इस बात को आप बहुत याद रखना कि cube root जब भी भी लगाओगे तो 3 जरूर लिखना है आपटे तो इसका हो गया 3 1, 2, 3, 4, 5, 6 टाइम एंड यह 13 इंटो 13 इंटो 13 अब triplets बनेगा देखो उपर का बन गया 3 इंटो 3 और नीचे का 13 तो आंसर आ गया 9 अपान 13 एनी confusion? नो कर सकती हो आप लोग easy है ओके next देखते हैं क्या question है कह रहे कि find the smallest number find the smallest number which when multiply by the following number will make the product a perfect cube अब देखो question कह रहा है कि यह जो number है हमारे पास यह एक perfect cube नहीं है यह perfect cube नहीं है इस number को किस से multiply करें? कि यह perfect cube हो जाएं और फिर उसका cube root भी निकालों तो सारी चीजे करने से पहले हमें इसका prime factorization करना है prime factorization आप लोग सीख गए होंगे मुझे उमीद है थोड़ा सा disability rule जैसे 2 का 3 का वो भी याद होगा तो आप लोग इसको असानी से कर सकते हैं वन कहरी बचा 5, 2 जा 10 वन कहरी बचा 5, 2 जा 10 और 5, 5 जा 25 फिर किस से? 5 से 5, 2 जा 10 2 पे 2, 22 5, 4 जा 20 और 25 तो 5, 5 जा 25 फिर 5 से? 5, 4 जा 20 और 5, 9 जा 45 7 अब देखो इसको लिखेंगे अब ध्यान से आप लोग इतना तो आपको clear हो गया होगा कि जब इसका triplets बनाएंगे तो एक 7 की कमी है तो हम लिखेंगे 6, 1, 2, 5 इक्वल टू 5 इंटू 5, इंटू 5 इंटू 7, इंटू 7 अच्छा आपको पता लग गया होगा कि हमें किस से multiply करना है 7 से तो smallest नमर smallest must be multiply 6, 1, 2, 5 is perfect cube is 7 तो किस से multiply करेंगे 6, 1, 2, 5 इंटू 7 अब देखो क्या हो जाएगा 5 इंटू 5 इंटू 5 इंटू 7 इंटू 7 ता एक 7 आ गया तो यहाँ पर अब triplets बन गया 10 जो इसका perfect cube होगा क्या होगा 5 इंटू 7 35 clear है समझ में आया आप लोगों को यह multiply वाला मैंने इससे पहले भी एक बताए था बतूट में इतना length ही नहीं करना तो उसमें direct बता रहे थे तो आप लोग कर लोगे ओके we will meet in next video and you have to do all the questions fan बत्ना बत्ना बत्त बत्ना झाल झाल